हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम आपके साथ में ऐसी रेसिपी शेयर करेंगे जिसे आप breakfast में बनाइए या फिर बच्चों के lunch box में दीजिए, सबको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और सबसे अच्छी बात ये है कि इसे बनाना बहुत आसान है, बहुत कम टाइम में बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बोल ले लेंगे और उसमें हम ले लेंगे आधा कप सूजी और इसके साथ में हम डाल देंगे वन थर्ड कप दही। अब इसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। तो पानी यहाँ पर मैंने वन थर्ड कप लिया है और फिर इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और एक साथ हम बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। अब अच्छी तरह से जब इसे मिक्स कर लेंगे, इसके बाद हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए ढक करके रख देंगे और इतनी देर में हमारी सूजी जो है वो एकदम बढ़िया से फूल जाएगी। फिर हम इसमें डाल देंगे नमक, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और साथ में हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। इसके साथ में मैंने ले ली है गाजर और गाजर को कद्दूकस कर लिया था। इसके बाद हम इसमें एक हरी मिर्च डालेंगे और थोड़ा सा इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। फिर यहाँ पर मैंने ले लिया है पिज़्ज़ा सीजनिंग और साथ में हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बैटर हमारा थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो इसे हम और थोड़ा सा पतला करेंगे। तो इसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, लगभग चार से पाँच चम्मच पानी डालेंगे और फिर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इस तरह से हमारा ये बैटर तैयार हो जाएगा। तो बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, इतना गाढ़ा बैटर हमारा होना चाहिए। अब हमने यहाँ पर बैटर तैयार कर लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने ले लिया है तवा और तवा हम पहले गर्म करेंगे, फिर इसके ऊपर से हम लगा देंगे बटर। बटर लगाने के बाद हम एक ब्रेड ले लेंगे और उसके ऊपर से जो हमने सूजी का बैटर तैयार किया था वो लगाएंगे। तो पहले एक साइड पे हमें बैटर को अच्छी तरह से लगा लेना है और इसके बाद बैटर की तरफ से हम ब्रेड को तवे के ऊपर रखेंगे। इसके बाद हम लगा लेंगे इसमें सॉस। तो यहाँ पर मैंने टोमेटो सॉस लिया है, अगर आप चाहें तो आप टोमेटो केचप या फिर पिज़्ज़ा सॉस भी इस पर लगा सकते हैं। टमाटर को हमें ब्रेड के ऊपर अच्छी तरह से लगाना है। इसके बाद हम ले लेंगे चीज़। तो यहाँ पर मैंने चीज़ की स्लाइस ली है, अगर आपके पास स्लाइस नहीं है तो आप इस पर मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हैं। अब थोड़ा सा ऊपर से हम डाल देंगे ऑरिगेनो और फिर हमने ले ली है एक दूसरी ब्रेड और उसके ऊपर भी हम टोमेटो सॉस लगाएंगे। तो अच्छी तरह से चारों तरफ हमें टोमेटो सॉस लगा लेना है। अगर आप चाहें तो इसकी जगह ग्रीन चटनी भी लगा सकते हैं। फिर उसके ऊपर से हमें सूजी का बैटर भी लगा लेना है इसके ऊपर। तो बहुत ज़्यादा मोटा या बहुत ज़्यादा पतला लेयर नहीं करना है। ये देखिए कुछ इस तरह से आप सूजी का बैटर लगा लें और फिर हम इसको रख देंगे ब्रेड के ऊपर। तो यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को लो पे रखा है। अब ऊपर की तरफ हम थोड़ा सा बटर लगा देंगे और इसे एक साइड पे दो से तीन मिनट सेकने के बाद हम इसे पलट देंगे।
और गैस की फ्लेम को आप लो पे ही रखें, मीडियम या हाई पे बिल्कुल भी मत करिएगा, नहीं तो ब्रेड जो है हमारी वो जलने लग जाएगी। अब देखिए इसे पलट दिया है। अब इसके बाद हम इसे लगभग दो से तीन मिनट के लिए ढक देते हैं और ढक करके इसे पकाएंगे और इतनी देर में हमारा ये नाश्ता जो है ये पककर तैयार हो जाएगा। तो इसे हम एक बार और पलट देते हैं और दूसरे साइड पे भी हम इसे अच्छी तरह से सेक लेंगे। और फ्रेंड्स इस तरह से हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है खाने में। आप इसे breakfast में बनाइए चाहे बच्चों को lunch box में दीजिए, सबको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और इसे आप बीच से कट कर सकते हैं और ये देखिए एकदम चीज़ी नाश्ता ये बनकर तैयार है। तो एक बार आप इसे जब घर पे बनाएंगे ना तो आपसे लोग बार-बार यही बनाने की फरमाइश करेंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और आप देख सकते हैं कि बहुत ही कम टाइम में फटाफट से ये बनकर तैयार हो जाता है। तो आप इसे बीच से इस तरह से कट कर दें और बच्चों को lunch box में देना चाहते हैं तो आप इसके और छोटे टुकड़े कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार है। तो इसे आप नाश्ते में बनाइए, चाहे बच्चों को lunch box में दीजिए या आपके यहाँ अगर गेस्ट आते हैं तो उन्हें भी बनाकर खिलाइए, उन्हें भी ये बहुत पसंद आएगा। तो इस तरह से हमारी पहली रेसिपी बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी दूसरी रेसिपी की तरफ। अक्सर हमारे यहाँ ऐसा होता है कि कभी-कभी चावल बच जाते हैं, तो आप उन चावल से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता बना सकते हैं और बहुत ही कम टाइम में। और इसे आप बच्चों को lunch box में भी दे सकते हैं, चाहे breakfast में बनाइए चाहे lunch में बनाइए। तो चलिए इसे बना लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमने ले लिया है यहाँ पर सोयाबीन यानी कि सोया चंक्स, और इसे हम भिगो कर रख देंगे। अगर आप तुरंत बनाना चाहते हैं तो आप इसे बॉईल भी कर सकते हैं। और अब हम इसका पानी निकाल देंगे और पानी निकालने के बाद इसे दो से तीन बार हम अच्छी तरह से धो लेंगे और फिर उसके बाद हमें इसका पानी अच्छी तरह से निकाल देना है। तो कुछ इस तरह से आप इसे हाथों से अच्छी तरह से दबाएं और इसका सारा पानी निकाल लें, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अब इसके बाद हम इसे ना काट लेंगे। आप अगर चाहें तो इसे ऐसे साबुत ही इसमें डाल सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कर सकते हैं, क्योंकि बच्चे ऐसे साबुत रहता है तो वो खाना नहीं चाहते हैं। तो अगर आप छोटे टुकड़े करके डालेंगे तो वो आराम से खा लेंगे और उन्हें पता भी नहीं चलेगा। तो अगर आप चाहें तो इतने छोटे टुकड़े करें या चाहें तो आप इससे भी छोटे टुकड़े कर सकते हैं। ये देखिए, अब इसके बाद हम ले लेते हैं कढ़ाई और कढ़ाई हम गर्म करेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल। तो इसमें हम लगभग टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे और इसके साथ में हम डाल देंगे बटर। तो बटर यहाँ पर हम वन टेबल स्पून डालेंगे। अगर आप चाहें तो सिर्फ बटर में इसे बना सकते हैं या फिर चाहें तो सिर्फ ऑयल में बना सकते हैं।
अब इसमें जीरा डाल दिया है, हरी मिर्च डालेंगे और फिर डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज ली है और फिर इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे। आप अगर चाहें तो इसके साथ में अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें नहीं डाला है। अब जब प्याज हमारी अच्छी तरह से भुन जाएगी, थोड़ी सी ब्राउन हो जाएगी, तब हम इसमें और सब्जियां डालेंगे। आप जो भी सब्जी इसमें ऐड करना चाहते हैं डाल सकते हैं, क्योंकि बच्चे वैसे तो अलग से सब्जियां खाना नहीं चाहते हैं। इसमें डालेंगे ना तो इसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा और बच्चे खा भी लेंगे। तो यहाँ पर मैंने गाजर ली है, उसे बारीक बारीक काट लिया है। फिर हम डाल देंगे इसमें बीन्स और इसके साथ में हम डाल देंगे हरी मटर। अगर आपके पास हरी मटर नहीं है तो आप इसे स्किप कर दीजिए। फिर हम इसमें डाल देंगे टमाटर और साथ में यहाँ पर हम सोया चंक्स डालेंगे जो हमने काट के रखा हुआ था। और फिर इन सारी सब्जियों को हमें लगभग एक से दो मिनट के लिए भून लेना है। तो आप चाहें तो यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो कर सकते हैं। और सब्जियों को एक से दो मिनट जब हम भून लेंगे ना, तब हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक डालेंगे और इसके साथ में अभी हम कोई भी मसाला नहीं डालेंगे, सिर्फ नमक डाल के हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और इसके बाद हम इसे ढक करके पकाएंगे। तो जब हम इसे ढक देंगे ना तो हम गैस की फ्लेम को लो पे कर देंगे। इसे हमें लो फ्लेम पे पकाना है, मीडियम या हाई बिल्कुल भी नहीं करेंगे, नहीं सब्जियां हमारी जलने लग जाएंगी। तो लगभग पाँच मिनट ढक करके इसे पकाएंगे और इतनी देर में हमारी सब्जियां जो हैं वो पक जाएंगी। और अब हम यहाँ पर कुछ मसाले और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले ली है हल्दी। अच्छी तरह से हल्दी को मिक्स करेंगे। हल्दी से इसका कलर बहुत ही बढ़िया आता है। अब इसके साथ में हम डाल देंगे ऑरिगेनो। अगर आपके पास ऑरिगेनो नहीं है तो आप इसकी जगह मैगी मसाला भी डाल सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। ऑरिगेनो डालने के बाद इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और यहाँ पर गैस की फ्लेम को हम लो पे ही रखेंगे। अब इसके साथ में हम डाल देंगे उबली हुई स्वीट कॉर्न। अगर ये भी आपके पास नहीं है तो आप इसे भी स्किप कर दीजिए। फिर हम डाल देंगे ब्लैक पेपर। आपके पास में जो भी सब्जियां अवेलेबल हैं आप उसी से ही बना सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे पके हुए चावल। फिर सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इस तरह से ढेर सारी सब्जियों के साथ में ये हमारा टेस्टी राइस जो है वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो अगर आपके पास चावल बच जाते हैं तो आप उससे ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी fried rice बना सकते हैं। और बच्चे अगर एक बार खा लेंगे तो वो आपसे बार-बार यही खाने के लिए कहेंगे, उन्हें ये बहुत पसंद आएगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि बच्चे के साथ-साथ में बड़े भी इसे बहुत पसंद करेंगे। तो आप इसे नाश्ते में बनाइए, lunch में बनाइए या बच्चों को lunch box में दीजिए। और इस तरह से आप बहुत ही कम टाइम में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ गेस्ट भी आते हैं ना, तब भी आप उन्हें बनाकर खिलाइए, उन्हें ये बहुत पसंद आएगा, वो बहुत पसंद करेंगे और आपकी तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे। अब देखिए, आप इसे बच्चों को lunch box में इस तरह से दे सकते हैं तो आपको साथ में और कुछ देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
बच्चे पूरा टिफ़िन जो है वो फिनिश करके आएंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी ये दूसरी डिश बनकर तैयार है। ये देखिए कितनी फटाफट से बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी है ये। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी तीसरी रेसिपी की तरफ, जो कि इतनी जल्दी बन जाती है ना कि मतलब पाँच मिनट में आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर बच्चे आपसे तुरंत खाने के लिए कुछ मांगते हैं तो आप इसे फटाफट बनाकर बच्चों को खिला सकते हैं। तो इसके लिए हम एक कटोरी ले लेंगे और उसमें हम ले लेंगे देसी घी। अगर आप चाहें तो देसी घी की जगह बटर भी ले सकते हैं। फिर हम इसमें डाल देंगे नमक, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे और इसके साथ में हम डाल देंगे ऑरिगेनो। फिर हमें ले लिया है यहाँ पर लहसुन, तो लहसुन को कद्दूकस कर लिया था और साथ में हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और फिर सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये रेसिपी इतनी ज़्यादा आसान है ना कि इसे आप कभी भी बना सकते हैं। अगर शाम की चाय के साथ में भी आप इसे बना कर ले सकते हैं या अगर आपके यहाँ कोई आता है तो आप पाँच मिनट में उसे फटाफट बनाकर ये खिला सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया है। अब इसके बाद हमने ले लिया है यहाँ पर ब्रेड। तो मैंने ब्राउन ब्रेड लिया है, आप ब्राउन या वाइट कोई सी भी ब्रेड ले सकते हैं। इसके बाद हम इसका साइड वाला पार्ट जो है वो काट कर अलग कर देंगे। अगर आप चाहें तो इसे काटे नहीं, इसके साथ में भी बना सकते हैं, लेकिन अक्सर बच्चे खाना नहीं चाहते हैं तो इसलिए इसे साइड से निकाल देते हैं। तो आप इसे फेंके नहीं, आप इसके ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं और उसे किसी भी रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से इसे कट करके निकाल देंगे। अब इसके बाद हम इसके ना इस तरह से लंबे लंबे टुकड़े कर लेंगे ब्रेड के। अगर आप चाहें तो और छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं या आप जैसा भी शेप देना चाहें आप दे सकते हैं। अब देखिए इसे हम रख देते हैं साइड में। अब इसके बाद हमने ब्रेड को काट लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने ले लिया है तवा। तवा गर्म करेंगे और उसके ऊपर जो हमने बटर तैयार किया था वो लगाएंगे और यहाँ पर गैस की फ्लेम को हम लो पे ही रखेंगे। तो चाहे ब्रश से चाहे स्पून से आप बटर को अच्छी तरह से तवा पर लगा दें। उसके बाद हम इसके ऊपर ब्रेड रखेंगे। और फ्रेंड्स गैस की फ्लेम को आप लो पे ही रहने दीजिएगा, इससे ब्रेड जो है वो एकदम क्रिस्पी बनेगी, नहीं तो फिर ब्रेड जो है वो जलने लग जाएगी, तो फिर ये अच्छी नहीं बनेगी। अब ऊपर से हमने जो बटर तैयार किया था वो लगाएंगे, अच्छी तरह से इसे लगा दें। तो यहाँ पर मैंने दो ब्रेड के साथ में बनाया है। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप सारी चीज़ों की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। जैसे आप ब्रेड ज़्यादा ले लीजिए और घी या बटर जो भी आप इसे रेडी करते हैं तो उन सारी चीज़ों की क्वांटिटी आप बढ़ा दीजिए। तो देखिए कुछ इस तरह से हमें स्पून से बटर लगा लेना है और इसके बाद हम इसे दोनों साइड से ना सेक लेंगे। तो लो फ्लेम पे सेकिए, ये एकदम क्रिस्पी बनेगी। तो इसे आप शाम की चाय के साथ में भी ले सकते हैं, बच्चों को lunch box में भी दीजिए। आप चाहें तो इसे नाश्ते में भी बना सकते हैं या अगर आपके यहाँ कोई आता है तो आप उसे भी बनाकर इसे खिला दीजिए। बहुत ही फटाफट से पाँच मिनट में ये बनकर तैयार हो जाती है। और फ्रेंड्स इसी तरह की बहुत सारी आसान सी और फटाफट सी बन जाने वाली रेसिपी आपको मेरे चैनल पे और मिल जाएगी। तो जिसे आप breakfast में या बच्चों के lunch box के लिए या शाम के नाश्ते में बहुत ही आसानी से और बहुत कम टाइम में बना सकते हैं। तो आप मेरे चैनल पे जाकर और रेसिपीज़ देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर कितने कम टाइम में हमने ये ब्रेड बनाकर तैयार कर ली है और कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है। तो इस तरह से हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार है। अब हम चलते हैं अपनी अगली रेसिपी की तरफ, जो कि खाने में टेस्टी तो लगती ही है, साथ ही साथ ये हेल्दी भी है। तो इसके लिए सबसे पहले हम ब्रेड ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बची हुई ब्रेड ली है। अक्सर जब भी आप कुछ बनाते हैं तो थोड़ी बहुत ब्रेड तो बच ही जाती है, तो आप वो ब्रेड ले सकते हैं, और नहीं तो आपके पास जो भी ब्रेड है, ब्राउन या वाइट ब्रेड, आप उसे ले लीजिए। अब हम ले लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और उसमें हम ब्रेड को निकाल लेंगे। इसके बाद हमें ब्रेड को ग्राइंड कर लेना है, इसे हम बारीक कर लेंगे। और इस तरह से ना आप ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। अगर आपको ब्रेड क्रम्स बनाना नहीं आता है तो आप ब्रेड को बस इस तरह से ग्राइंड कर लीजिए और ये देखिए आपके ब्रेड क्रम्स जो हैं वो बनकर तैयार हो जाएंगे और इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं। अब इसके बाद मैंने ले लिया है कच्चा आलू। तो यहाँ पर मैंने एक आलू लिया है और इसे अब हम कद्दूकस करेंगे। तो फ्रेंड्स इसे हम कच्चे आलू के साथ में बनाएंगे। अगर आप चाहें तो उबला हुआ आलू भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप कच्चा आलू यूज़ करेंगे ना तब इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब देखिए आलू को हम कद्दूकस करके इसको तुरंत हम पानी में डाल देंगे, नहीं तो आलू लाल हो जाएगा। अगर आप चाहें तो डायरेक्ट पानी में भी इसे कद्दूकस कर सकते हैं, आलू लाल नहीं होना चाहिए। तो इसके बाद हमने ले लिया है यहाँ पर पानी और पानी में हम आलू को डाल देंगे। और यूज़ करने के पहले इसे हमें दो से तीन बार अच्छी तरह से धो लेना है। तो एक बार को हम आलू को साइड में रखते हैं और यहाँ पर ले ली है एक प्याज। तो प्याज को भी हम कद्दूकस करके डालेंगे। यहाँ पर हम प्याज को काट के नहीं डाल रहे हैं। अगर आप चाहें तो प्याज को बारीक बारीक भी काट करके डाल सकते हैं, लेकिन आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि प्याज के बड़े टुकड़े नहीं होने चाहिए, एकदम बारीक टुकड़े हो जाने चाहिए। तो देखिए यहाँ पर प्याज को कद्दूकस कर लिया है और इसके बाद अब हम एक बोल ले लेते हैं और इसमें हम ले लेंगे आलू जो हमने पहले कद्दूकस करके रखे थे और इसे दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। अब इसके बाद हाथों से ना हम इसे अच्छे से निचोड़ देंगे ताकि इसका पूरा पानी जो है वो निकल जाए। आलू में पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अब इसके ऊपर से हम डाल देंगे इसमें प्याज और इसके साथ में अब हम ले लेंगे यहाँ पर ब्रेड जो हमने पहले ही ग्राइंड करके रखा हुआ था। अब हम इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लोर यानी कि अरारोट डालना है और साथ में हम इसमें डाल देंगे नमक और इसके साथ में हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स और हमने ले लिया है यहाँ पर ब्लैक पेपर। साथ में हमें डाल देना है यहाँ पर पाव भाजी मसाला। तो यहाँ पर हम पाव भाजी मसाले का यूज़ कर रहे हैं और फिर सारी चीज़ों को हम हाथों से इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, बिना पानी डाले ही इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है और इस तरह से हम इसका डो तैयार कर लेंगे।
ये देखिए, कुछ इस तरह से हमें कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, इसका थोड़ा थोड़ा सा पार्ट लेंगे और हाथों पर हम इसे रोल करेंगे। तो जैसे आप टिकिया बनाते हैं ना, उस तरह से पहले हाथों से इस तरह से घुमाएं और फिर इस तरह से फ्लैट कर दें। तो अगर आप चाहें जैसे गोल टिक्की बनाते हैं वैसे बना लें। यहाँ पर मैंने ओवल शेप दिया है। और फ्रेंड्स, जब इसे बनाएंगे ना तो इसे बहुत ज़्यादा हम मोटा नहीं रखेंगे, नहीं तो फिर ये अंदर से कच्चा रह जाएगा। इसलिए आप कोशिश करें कि आप जो हमने डो तैयार किया है उसका छोटा-छोटा पार्ट लें, हाथों से इस तरह से फ्लैट करें, इसे थोड़ा सा पतला ही रखें क्योंकि हम इसे फ्राई नहीं कर रहे हैं। अगर आप फ्राई करना चाहते हैं तो आप इसे फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन फ्राई करने में ना बहुत ज़्यादा ऑयल लगता है, तो इसके लिए हम इसे तवे पर ही सेकेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने इतना सारा बना लिया है। अब हमने ले लिया है तवा। तवा गर्म करेंगे, ऊपर से हम ऑयल लगाएंगे और गैस की फ्लेम को हम लो पे कर देंगे। ये नाश्ता हम लो फ्लेम पे ही बनाएंगे। अब एक एक करके हमें तवे के ऊपर इसे रख देना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा ये टेस्टी नाश्ता जो है वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो इसे आप नाश्ते में भी बनाइए, शाम के नाश्ते में भी बनाइए या बच्चों को lunch box में दीजिए। टेस्टी होने के साथ साथ में ये हेल्दी भी है। अब इसे हम ढक करके लगभग तीन से चार मिनट के लिए एक साइड पे सेक लेंगे। फिर ऊपर से हम ऑयल लगाएंगे और फिर इसे हम पलट देंगे। पलटने के बाद इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए सेक लेना है। और इस तरह से आप एक टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं, जो कि बच्चों के साथ साथ में बड़े लोगों को भी पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से मेरी ये रेसिपी बनकर तैयार है। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी कोई भी वीडियो आती है तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो बने रहिए मेरे चैनल पे नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.